कि हमने प्लस माइनस और मल्टिप्लेकेशन देखा अभी एलजेब्रा डरेवेटेश में लास्ट डॉला गरेटी बचा जिसके अंदर डिवाइड करना आपको एक्वेशन दिया जाएगा वाइज इकल टू यू आपन वी फॉर्म में यानि आपको उपर की नुमेरेटर में भी एक डरीवेशन देगा और आपको डुना मेने तरह जागा पर देगा उपर और नीचे दुलू जागा पर आपको ब्राकेट दिया जाएगा अब आपको यहां पर डिवाइड करना है तो वाई का डेरिवेटिव लेते समय आपको यहां पर क्या करना है डीपाइड दी और व का भी derivative लेना है but when we are talking about derivatives यहां पर आपको क्या करना है second that is V derivative of dx of u minus u d upon dx of v upon v square याद करने के लिए करेंगे क्या my dear याद करने के लिए 2d1 minus 1d2 upon 2 square जब आपर 2 बोला जाना मत्तला second याद अपान वाला ठीक है जो नीचे का हिस्स है वो second वाला पाट है तो ठीक है और उपर वाला जो पाट है वो first वाला पाट है तो second वाला लिखो first का derivative निकालो minus first वाला लिखो second का derivative निकालो divided by upon जो है यादि वी जो है यादि जो second वाला उसका square रह लिखा ठीक है तो इस तरह के से derivative solve करना है यहाँ पर आपको question दिया यहाँ पर एक सबसे पहले करना है क्या है let y is equal to x cube minus 2x square plus 1 upon 3x square plus 4 सबसे पहले question answer दिखना है second sentence भी आपका ऐसी रहे का dy by dx question लिखा dy by dx of x cube minus 2x square minus sorry plus 1 upon 3x square plus 4 आपको पहले क्या करना है as it is लिखना है ठीक है अब लिखने के बाद धरोगे का second वाला लिखो 3x square plus 4 but derivative of first one x cube minus 2x square plus 1 नीचे वाला मतला second equation second लिखा but derivative of first one derivative of first one minus of first one लिखो but derivative of second one second क्या है 3x square plus upon 3x square plus 4 का square नीचे कुछ भी changes नहीं करेंगे ठीक है नीचे वैसा कब ऐसा ही रहेगा नीचे कोई भी changes करने की जवरत नहीं है यानि 3x square plus 4 का square ही रहने वाला है अब देखो क्या आपर कुछ लिखा है नहीं सर तो उसको as it is लिखो मतला derivative निकलने कहा गया नहीं बट जहां पर derivative बोला है उसके आगे होगा तो derivative निकलना पड़ेगा तो सर एक्स क्यूप का derivative होता है 3x square 3 आगे लिखा तो 3x और उपर minus 1 को तो 3 minus 1 2 minus 2 2 2 जा 4 x उपर 2 minus 2 x square तो 2 आगे लिख तो 2 into 2 x उपर minus 1 तो 2 2 जा 4 और इंदर 1 आएगा 4 x plus 1 का पर derivative कितना होगा जीरो नमबर नमबर का derivative आता है 0 minus x cube minus 2 x square plus 1 derivative नहीं कर लो बटा 3 x square का 6 x आ गया plus 0 को दिक्कत 9 अब हमें क्या करना है पूरे equation को ब्रेक अप करना पड़ेगा तो ब्रेक अप करने के लिए क्या करेंगे देखो सबसे पहले 3 x square का इससे करो तो 3 3 जा 9 x square x square x 4 हो जाएगा 3 x square का multiply 4 से कर तो 3 4 जा 12 minus 12 हो गया x square और x x cube हो गया clear 3 x square का 0 से करो कोई मतलाब नहीं है 0 यह आने वाला ठीक है आगे बढ़ते है प्लस 4 x 3 4 3 जा 12 plus 12 x square plus minus minus 4 4 16 x 4 का 0 से को तो 0 जाने वाला कोई दिक्कत नहीं है अब यहां पर सॉल्फ करते हैं पहले हमनों को यह वाला ब्रेकेट सॉल्फ करते हैं जो सेकेंड वाला बिटा है ना पहले उसको पुरा सॉल्फ करते हैं तो समझ में आएगा कैसे करेंगे यह पर कुछ निमातर सिक्सेक्स ही है तो यहां से हटादा देदा सिक्सेक्स सिंपल सिक्स इंटू एक्स क्यूब तो सिक्स एक्स क्यूब 6 2 जा 12 x 3 जा और चार हो जाए और माइनस 2 जा 12 x square x x plus 6 1 जा 6 x नीचे वाले में कोई भी चेंजेस नहीं होगा तो 3 x square plus 4 का derivative अब उपर आले में bracket open करना पड़ेगा मतलब 9 x 4 minus 12 x cube plus 12 x square minus 16 x बाट यहां पर माइनस के साथ को जो प्लस 6 था क्या हो जाएगा माइनस 6 4 माइनस माइनस प्लस 12 x cube plus माइनस माइनस 6 x लीचे में कोई भी चेंजेस नहीं होगा 3 x square plus 4 का square now check करो रिष्टे दर कहां कहां पर है मतला 4 इदर है इदर 4 है तो 9 minus 6 कितना होगा 3 x 4 ठीक है फिर minus 12 plus 12 cancel एक बार प्लस एक बार माइनस cancel 12 minus 12 x square और इदर कुछ भी है तो प्लस 12 x square ही रहेगा माइनस 16 x minus 6 x minus 16 minus 6 minus minus plus minus 22 x upon नीचे कोई भी changes नहीं है तो इसका मतलब यही हमारा क्या हो जाएगा final answer हो जाएगा तो dy by dx का answer क्या गया यह वाला पार्ट हमारा answer हो जाएगा next question क्या दिया देखो 4e raise to x plus log x divided by 10 raise to x plus root x सबसे पहले क्या करने का let y 4e raise to x plus log x upon 10 raise to x plus root x अब क्या करना है अब इसको पहले derivatives लिखना है तो dy by dx यहां पर आएगा dy by dx वहले 4e raise to x plus log x upon 10 raise to x plus root x अब क्या करना है सर जी अब यहां पर आपको derivatives निकालना है तो पहले derivatives second से निकालोगे तो 10 raise to x plus d by dx of first one that is 4e raise to x plus log x अब नीचे 4e raise to x plus log x d by dx of up denominator that is 10x plus root x upon 10x plus root x का square difficulty denominator derivative of numerator numerator derivative of denominator denominator का square अब क्या करेंगे फर्स्ट वाले में कोई भी सर्दिक्कात नहीं है इसको वैसे का वैसे ही लिखेंगे इसका derivative निकालेंगे तो माइडियर 4EX का derivative 4EX है because E is a irrational number ठीक है और log X का derivative 1 upon X minus minus डाल दो second वाला 4E raise to X plus log X अब 10X का derivative होता 10X log 10 plus इसका होगा root X का derivative होता 2 root X upon नीचे आले में कोई भी changes नहीं होगा तो उसमें अपने को as it is लिखना है अब फाइनल step solve करने के लिए जाओगे तो क्या लगता है इसमें किसी तरीके का changes होने वाला है क्या नहीं इसमें कोई भी changes नहीं होने वाला है तो इसका मतलब यह जो पार्ट है ना यही पार्ट अपना क्या बन जाएगा derivative क्योंकि इसके पहले के सम्में हमने क्या किया था बड़ इसमें को भी changes करने के ज़राद नहीं है नहीं है। यह है, root x है, Sorry. इसमें को भी changes होने वाला नहीं है, उपर कुछ भी क्योंकि सब का derivative already निकाल के रखा है, और यह सब अपने अपने बस्ती में मस्ती कर रहे हैं, ठीक है? क्योंकि यहां पर भी कुछ अलग ने यह आपर भी कुछ अलग नी है। यहां पर भी कुछ अलग नी है। क्योंकि पिछला ले सब में कैसा हो रहा था? चैसे x-square है, और अंदर ले में x-c3 है तो हम भी multiply तो कर सकते थे, यहां पर सब निचर का है, अलग है। यह अलग निचर का है, यह रूट का निचर का है, यह राशनल लंबर है, और यह 1 अपन एक्स है, तो सब अलग निचर का है, इसलिए अपने को यही आंसर में छोड़ना पड़ेगा, सबसे पहला कारेकरम क्या करना है, यह अलग बाट को अपने को लिखने का है, हर क्वेशन में, अब सबसे पहले x plus 1 से शुरुआतों का क्योंकि डिनॉम्नेटर है बाट derivative will be taken for numerator उपर वाले का लेने का बिटा माइनस अब numerator लिया x square minus 2x plus 5 और derivative लिया x plus 1 का अपन यहापर आएगा x plus 1 का square अब first वाले में कोई भी changes नहीं है तो x plus 1 ऐसी रहेगा बट x square का derivative क्या होगा 2x अब यहापर x का derivative 1 हो जाएगा x का derivative का जाएगा 1 तो 2 1s are 2 तो minus 2 ही रहेगा plus 5 का derivative का जाएगा 0 minus अब यह पूरा bracket में लिखता है reason यह दोनों अलग-अलग इससे है ठीक है x square minus 2x plus 5 एक अलग हुए x का derivative कितना था 1 और 1 का derivative कितना था 0 upon x plus 1 का square इसको भी solve करते है x plus 1 2x minus 2 x into 2 2x square x minus 2 minus 2x 0 को कोई बतला मतलब नहीं है 1 2s are 2x 1 minus 2 minus 2 का जिकत नहीं इधर minus अब इसको solve करते है 1 के सबसे 1 plus 0 1 1 का multiplied इससे होगा तो भी क्या आएगा यही आएगा मतलब अपने को यहाँ पर कुछ करने के ज़रात नहीं है x plus 1 का square तो क्या करेंगे 2x square minus 2x अच्छा यहाँ पर भी कुछ काने में ट्विस्ट 2x, 2x cancel हो सकता है बचा गया minus 2 बचा minus x square का multiplied minus है तो minus हो गया minus है तो इधर रगे क्या हैगा plus 2x और plus 5 तो क्या देगा minus 5 so x plus 1 का square अब देखो क्या कुछ cancel हो रहा है क्या 2x square minus x square तो 1x square बच गया minus 2 minus 5 तो minus 7 हो गया और 2x ऐसे ही रहेगा तो नीचे क्या बचा है x plus 1 का square इसके आगे कुछ भी solve होने वाला नहीं है तो अपना answer आगा dy by dx के खड़ को मैं म Moyहा है तो इस मितको है मुरा नहीं है तो हमें ऊपना तो हूंनक कना ड्या बचली के माला हूदा क्या को मicz 은 folland